Hello friends, I am doctor Adharsh Sharma और आज मैं एक ऐसे टॉपिक पे बात करना चाहता हूँ जो शायद आप लोगों का भी फेवरेट है। उस बारे में जानने तो सब चाहते हैं, मेरी भी बड़ी इच्छा थी और मैंने भी बड़ी रिसर्च करी इस टॉपिक को जानने के लिए। और आज जिस टॉपिक पे मैं बात करना चाहता हूँ वो ये है कि क्या सच में डॉग को घर में रखने से या अपने साथ रखने से, एज अ पेट रखने से एंजाइटी, डिप्रेशन और स्ट्रेस से छुटकारा मिलता है। ये एक ऐसा टॉपिक है जिसपे इतनी ज़्यादा रिसर्चेस हुई है और फिर भी उसके बाद ऐसा कोई एक आउटकम और एक प्रूफ हिस्ट्री इसकी नहीं निकल के आई है। लेकिन कुछ ऐसी थ्योरीज हैं जो आपको जरूर जानना चाहिए, क्योंकि एज अ पेट लवर या फिर एज अ एनिमल लवर आप लोगों को ये जरूर पता होना चाहिए कि ये प्रोसेस कैसे काम कर रही है। क्यों ऐसा होता है कि जो लोग जानवरों से ज़्यादा करीब होते हैं वो बहुत अच्छे तरीके से अपने आप को एग्जीक्यूट कर पाते हैं, बहुत अच्छे तरीके से अपने आप को एक्सप्रेस कर पाते हैं, उनका ऑरा जो होता है वो लोगों से अच्छा होता है, वो लोगों से ज़्यादा खुश मिजाज होते हैं। ऐसा क्यों है? इसके पीछे क्या कोई साइंटिफिक कारण भी या फिर जो थ्योरीज, जो ऑर्थोडॉक्स, जो पुरानी चलती आ रही है वो वही कथाएं ओनली? आप लोगों ने ये भी नोटिस किया होगा जो हमारे पूर्वज या फिर आपके दादा दादी भी होंगे, उनके अपने फेवरेट जानवर हुआ करते थे। वो गाय, भैंस और इनके बीच में बहुत ज़्यादा टाइम बिताते थे और उन लोगों का एंजाइटी लेवल और आपके एंजाइटी लेवल में ज़मीन आसमान का अंतर है। तो बस आइए इस चीज़ को एक एक करके समझते हैं। नॉर्मली मैंने 20 या 25 थ्योरी पूरी रिसर्च करने के बाद मुझे पता चली, लेकिन मैं तीन आप लोगों के साथ वो शेयर करना चाहता हूँ जो बहुत अच्छी मुझे लगी है। तीसरे नंबर की सबसे अच्छी है और मेरी फेवरेट है और मुझे उसमें लॉजिक भी बहुत अच्छा लगता है, तो आखिरी तक जरूर देखिएगा, आपको तभी ये वीडियो पूरी समझ में आएगी। सो गाइज, आप लोगों ने देखा होगा जो भी बड़े लोग हैं, रिच लोग हैं या अच्छे लोग हैं, वो अपने घर में पेट जरूर रखते हैं। या कुछ लोग होता है जिनको गाय या फिर डॉग्स, कैट्स, टर्टल, टर्टल तो वैसे इलीगल है, दूसरी चीज़ें जो भी जानवर से रिलेटेड है वो ज़रूर रखते हैं। और ऐसा माना जाता है कि वो एंजाइटी और स्ट्रेस को किस लेवल तक दूर करते हैं और अच्छे लेवल तक दूर कर ले जाते हैं। कभी-कभी रिसर्च में तो ये भी पाया जाता है कि शुगर में भी, ब्लड प्रेशर में भी उन लोगों का एक बहुत बड़ा रोल होता है। तो ऐसा आखिर क्यों है? देखिए गाइस, सबसे पहले तो हम लोग ये समझ लेते हैं कि जब भी कोई आदमी डॉग घर में रखता है तो उसका शेड्यूल होता है। आपने डॉग घर में लिया तो उसको रेगुलर रूप से आपको घुमाना पड़ेगा, ये तो तय बात है भाई। टॉयलेट कराने के लिए तो बाहर लेके आपको जाना ही पड़ेगा उसको। तो एज उसके बहाने आपकी एक 15-20 मिनट की वॉक हो जाती है। और साइंटिफिकली ये भी प्रूव्ड है कि जब आप 15-20 मिनट अपने आप के साथ बिताते हैं, क्योंकि आप उससे तो बात नहीं कर पाएंगे, तो ये प्रूव्ड है कि 10, 20 या 25 मिनट जब आप अपने आप अपने साथ बिताएंगे तो आपकी एंजाइटी लेवल अपने आप छटने लगेगी। मतलब वो थॉट्स, वो इमेजिनेशन जो आपको परेशान कर रही है वो अपने आप एक तरफ चली जाएगी और आप उस लेवल को बहुत कम फील करेंगे। एंजाइटी स्ट्रेस अपने आप कम होती जाएगी। और दूसरा, फिजिकल एक्टिविटी भी बढ़ रही तो एंजाइटी स्ट्रेस अपने आप कम होता जाएगा। तो एक ये थ्योरी है जो अमेरिकन स्कूल ऑफ थॉट्स ने बताई थी। इसके बाद जो सेकंड नंबर वाली है, जो मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत प्रैक्टिकल और भी है, वो ये है कि जब भी डॉग आपके पास होता है या फिर कोई एनिमल के आप सराउंडिंग में रहते हैं तो उसके अंदर जो हॉर्मोन्स होते हैं, जो जो हार्मोन आपके अंदर हैप्पी हार्मोन के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है डोपामिन, और और ज्यादा एक्साइटमेंट के रिस्पॉन्सिबल होता है ऑक्सीटोसिन या फिर कॉर्टिसोल। ये जो हार्मोन्स होते हैं जिसको हैप्पी हार्मोन बोला जाता है, इसके सिक्रीशन के लिए कोई भी जानवर बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबल होता है। और जब ये हार्मोन्स हमारी बॉडी में सिक्रीट होते हैं तो हम बहुत ज्यादा हैप्पी फील करते हैं, इसलिए उनको गुड कंपेनियन थ्योरी बोलते हैं। मतलब ऐसा कि इनका जो प्यार होता है वो अनकंडीशनल होता है, जिसकी वजह से आप जब घर आते तो ये आपका इंतजार करते हैं, घर से जाते तो इंतजार करते हैं, और बाकी सारी चीजें जो भी आपको अच्छी लगती है वो आपके लिए जरूर करते हैं। तो ये एक पूरा बॉन्ड आपका उनके साथ बनता जाता है और एक टाइम आपको लगता है कि हमारा लाइफ का बहुत बड़ा हिस्सा बन चुके हैं और धीरे-धीरे आपको उनकी आदत हो जाती है। तो ये एक थ्योरी है जिसकी वजह से अनकंडीशनल लव वाली जो थ्योरी होती है वो डॉग्स पे फॉलो होती है। तीसरे नंबर वाली जो मुझे लगता है कि सबसे इंपॉर्टेंट है और ऐसा होता भी है, हम लोगों ने अधिकतर पढ़ते हैं कि ऑरा नाम की चीज होती है। ऑरा मतलब वो फिजिकल या फिर मेटालिक अपीयरेंस एक बॉडी का जो अपने आसपास बन जाता है उसकी छवि की वजह से। ये एक तरीका होता है अपनी एनर्जी का बीम बनाने के लिए। इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है आपका लिम्बिक सिस्टम। लिम्बिक सिस्टम वो दिमाग का हिस्सा होता है जो कि आपके इमोशन, एंजाइटी, डिप्रेशन, जो भी इमोशन रिलेटेड प्रोग्राम्स होते हैं उसको कंट्रोल करता है। यही हिस्सा डॉग में भी पाया जाता है और ये हिस्सा डॉग का इंसानों से ज्यादा डेवलप्ड होता है, इसलिए वो ज्यादा इमोशनल होते हैं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है, अगर कोई ऐसा इंसान है जो कि इमोशनल ज्यादा है, जो कि अटैच्ड है, जो कि बहुत अच्छा है, और आप उसको बार-बार दिन में टच करते हैं, आपका पेट होता है, आप उसके सिर पे हाथ फेरते हैं, दिन में दो चार बार तो आप हाथ फेरते ही हैं या फिर हाथ लगाते ही हैं, लिम्बिक सिस्टम से सीधी एनर्जी या कॉन्टैक्ट मॉलिक्यूलर एनर्जी इंसानों में ट्रांसमिट होती है और वो एक पॉजिटिविटी की तरफ लेके जाती है। शायद ये उन लोगों को बकवास लगे जिन लोगों को इस चीज के बारे में पता नहीं है, लेकिन ऐसा होता है, दिस इज फैक्ट. दो चीजें अपने आप को अट्रैक्ट करती हैं, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे निगेटिव हो। इमोशनल आदमी अगर डॉग के साथ अटैच्ड है तो लिम्बिक सिस्टम अटैच होगा, दोनों का एक्टिवेट होगा और उसके बाद ये चीजें बूस्ट हो जाएंगी, जिसकी वजह से आपका blood pressure, sugar, anxiety, stress और डिप्रेशन अपने आप कम होता जाएगा। ये थ्योरी मुझे सबसे अच्छी लगी थी। ये California school of life science में मैंने पढ़ा था, वहां जाके मुझे पता चला था। इसमें एक और सबसे अच्छी बात यह है कि डॉग्स में भी एंजाइटी Stress होते हैं और वो भी अपने आप को रिकवर करने के लिए इंसानों की हेल्प लेते हैं, ऐसा बहुत बार देखा गया। लेकिन बात अगर इंसानों की करें तो डॉग थेरेपी नाम से आजकल इंडिया में भी सेंटर खुलने लगे, जो कि नागपुर, बेंगलोर, पुणे, और अपना मुंबई, यहाँ पे खुले हैं, जो कि ये टीच करते हैं कि कैसे आप एनिमल के साथ रह के अपना एंजाइटी लेवल कम कर सकते हैं। भाई लिम्बिक सिस्टम का तो मैंने आपको बता ही दिया, लेकिन फिर भी आप करके देखिए, जितने भी लोग आज तक जिनने पेट रखा है और जिनका आज तक रिसर्च पब्लिकेशन में आया या पेपर में आया है, सौ लोगों का इंटरव्यू कंडक्ट करने के बाद ये पता चला है कि जिन लोगों के घर में पेट था उनके बच्चे ज़्यादा सेंसिटिव थे, ज़्यादा अच्छे निकले, ज़्यादा केयरिंग निकले एज कंपेयर टू उन हंड्रेड लोगों का इंटरव्यू किया गया जिनके घर में पेट्स नहीं थे, जो ज़्यादा रूडिमेंट्री निकले और उन लोगों ने उतना अच्छा बिहेव नहीं किया, इवन दो उनने पढ़ाई में भी उतना अच्छा नहीं किया है। सो बेसिकली और इम्यूनिटी वाइज भी अगर आप देखेंगे तो जिनके घर में एनिमल्स होते हैं उनकी इम्यूनिटी ज़्यादा होती है और जिन लोगों के घर में एनिमल कम या होते नहीं उनकी इम्यूनिटी कम होती है। इसलिए आपने देखा होगा अफ्रीकन लोगों की इम्यूनिटी सबसे अच्छी मानी जाती है, क्यों? क्योंकि they live in between animals. This is wonderful fact that I got to know when I study these things. तो गाइज मेरा जो मानना है कि तीसरे नंबर की थ्योरी जो लिम्बिक सिस्टम वाली थ्योरी जो एक दूसरे को टच करने पे एनर्जी ट्रांसमिट होती है, जो उसकी पॉजिटिविटी आपके अंदर ट्रांसमिट होती है, जिसकी वजह से आपकी जो मॉलिक्यूलर एनर्जी वो अपने आप डिप्रीव होती जाती है और आप एक ऐसे स्टेज पे आ जाते हैं जहाँ आपको लगता है कि नहीं मुझे कुछ पॉजिटिव फील हो रहा है और ये बिकॉज ऑफ माई पेट हो रहा है। इसलिए हमने देखा है बीइंग अ डॉक्टर लोगों को लगता है कि लोग ज़्यादा इन पे स्पेंड नहीं करते या पैसा खर्च नहीं करते। हमने लोगों को देखा है अपनी प्रॉपर्टी बेच के डॉग की जान बचाते हुए। लोगों ने पाँच पाँच दस दस बीस बीस हजार रुपए के बिल पे करे हैं, जर्मनी से सर्जन को बुलवाए सिर्फ डॉग को बचाने के लिए। इसको सिर्फ आप लोगों की भाषा में पागलपन कहा जाएगा, लेकिन जो उससे प्यार करता है, मोहब्बत करता है, जिसे उसकी कीमत पता है, वो सिर्फ आपको बयां कर सकता है कि उसकी ज़िंदगी में उसकी क्या इंपॉर्टेंस है। तो गाइज मुझे आप ज़रूर बताइएगा इन तीनों थ्योरी में से आपकी कौन सी फेवरेट है, और अगर आपके पास भी ऐसी कोई स्टोरी है जिससे आपको लगता है कि नहीं मेरे पास डॉग रखने से मुझे कोई फायदा हुआ, क्योंकि जो मैंने अभी तक देखा है किसी भी इंसान से आप पूछेंगे जो जानवर को ज़्यादा प्यार करता है वो यही बोलेगा कि जब से ये मेरी ज़िंदगी में आएगा मेरी ज़िंदगी बदल गई है। मैंने बहुत बहुत बार सुना है कि भाई जब से मेरी ज़िंदगी में आया मेरी ज़िंदगी बदल गई है, मेरे पास पहले कुछ भी नहीं था लेकिन आज देखो मेरे पास सब कुछ है। अब ये क्यों है, कैसे है, ये फैक्ट और फिनोमिना बताना बहुत मुश्किल है, बट कहीं ना कहीं लिम्बिक सिस्टम वाली एनर्जी वाला सिस्टम मुझे बहुत अच्छा लगा है। तो thank you so much for watching this video. आपको कौन सा वाला फैक्ट सबसे अच्छा लगा ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में आके जरूर बताइए। Thank you so much.